हेलो स्टुएंट्स, आम मनस्वी, वेलकमिंग यू ओलन इंश्रीराम अलाइन डिफिन्स क्लासेश, बच्चों जैसे कि आपको पता है रहे हैं एर फोर्स वाई ग्रूप की इंग्लिश पेपर का डिटेल्ट सॉलुशन, जैसे कि आपको पता है कि हमारे एर फोर्स वाई ग् आपके English के 20 questions आते हैं, तो बच्चों हम यहाँ पे 20 questions with detailed explanation देखते हैं, मतलब 20 questions और 20 concepts के साथ में, तो चलिए, आज हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा set 4, set 1, 2, 3 हम complete कर चुके हैं, और I hope आपको उन सब में बहुत सारे concept जानने को मिले होंगे, तो बच्चों, set 4 के शुरुआत करते हैं, आपका शुरुआत हो रही है पैसेस से, पैसेस को करने का तरीका मैंने आपको बहुत बार बताया है, क्या तरीका होता है, सबसे पहले हमें read करना होता है questions को, तो चलिए सबसे पहले questions read करते हैं, जिससे की पैसेस पढ़ते टाइम, मुझे ये धियान रहे कि मुझे किनो questions के answer चाहिए, मेरी नजर आपके answers पे होने चाहिए, बच्चों, यहाँ पर पढ़के, पैसेस को पढ़के, उसका summary नहीं लिखना है हमें, हमें केवल given questions के answer देने हैं, तो य पैसेस आपका किस के बारे में है, तो पैसेस पढ़ने से पहले ही, आपको ये पता हो, कि ये किस के बारे में है, तो पढ़ना और आसान हो जाता है, उसको समझना और easy हो जाता है, तो first question ध्यान रहा क्या पूचा है, the growth of newspaper depends on, newspaper की जो growth है, वो किस पर रिर्भर करती है, next इन paragraph पढ़ेंगे, तब ध्यान रखेंगे कि इसमें मोटी-मोटी क्या बाते हो रही है, किसके बारे में बाते हो रही है, वही उसका idea और उसकी theme हो जाएगा, next question देखते है, पूचा गया है, the word goal, goal मतलब aim, ठीक है, आपका लक्ष है, in the passes means, इस passes में goal शब्द से क्या मतलब ह यह पूचा गया है, तो passes पढ़के हम समझ लेंगे, next है, the word vital, as used in the contest, तो word आपका क्या लिया है, vital लिया है, बच्चो, आपका कौन सा word पूचा गया है, आपसे vital का पूचा गया है, as used in the contest, जो आपका इस passes में use हुआ है, उसका means क्या है, उसका मतलब क्या है, यह पूचा गय और इसमें जो भी मुझे grammatical important बात आपको बताने की लगेगी, मैं आपको बताती जाओंगी, तो देखे, शुरू करते हैं, newspapers sell because of news and editorial coverage, but it gets more revenue from advertisement, की जो newspaper sell होते हैं, ठीक है, बिखते हैं, वो क्यों बिखते हैं, because of news, उनमें आने वाली खबरों के लिए newspaper बिखते हैं and editorial coverage, औ और editorial page, आपने newspaper पढ़ा होगा, उसमें एक आपका editorial page आता है, उसमें क्या coverage किया है, किस मुद्दे को उन्होंने इसमें discuss किया है, इसके वज़े से newspaper बिखते हैं, but लेकिन it gets, अब it किस के लिए है, देखना बच्चों, एक ही sentence में, एक ही sentence में, आप बार बार noun का repetition नहीं करते बल्कि उस noun के लिए, एक suitable pronoun use करते हैं, तो यहाँ पे देखना, newspaper के लिए suitable pronoun क्या आया है, it आया है बच्चों, तो यहाँ पे इस तरह की error भी, grammatical error भी आपके exam में पूछी जाती है, कि एक ही sentence में, बार बार एक noun को repeat करकर के देदेंगे, आपको ऐसा कभी नहीं करना, मैंने passage में नहीं बोला, passage में तो कर सकते हैं, लेकिन एक ही sentence में नहीं करना होता, तो यहाँ पे देखना पूरा एक sentence चल रहा है आपका newspaper से लेके और advertisement तक, तो एक मुझे बात पता चली, अच्छा मुझे इसका tense भी बता देजे, कौन से tense में ये sentence है, तो ये sentence है बच्चों, present simple tense मे कैसे पता चला, आपका newspaper जो आपका subject है, ठीक है, newspaper जो subject है, वो singular है कि plural है, तो बच्चों ये आपका subject है, ये plural है, newspaper में एस लगा है, तो आगर आपका subject plural हो, तो present simple में, verb में एस या एस नहीं लगता है, तो देखना direct verb लिया है, cell, इसमें कोई भी एस लगा के, इस verb को singular नहीं बनाया गया, ध्यान रखना मैंने आपको बार-बार बताया है, कि noun को plural बनाते हैं, एस या एस लगा के, और verb को singular बनाते हैं, एस या एस लगा के, इस concept को ध्यान रखना, तो यहाँ पे हमने tense की बात कर ली, अब यहाँ पे ये because of क्या है, because आपने कारण बताने के लिए conjunction तो बच्चों, आपको पता है, अगर कोई conjunction है, जैसे because, एक conjunction है, तो उसके बाद में sentence आएगा, sentence मतलब subject plus verb, लेकिन अगर आपका preposition है, तो preposition के बाद में क्या आता है, बच्चों, object आता है, यह basic, basic मैंने आपको पहली बताया हुआ है, तो यहाँ पे देखना, because of को क्या बो जादा बनता है, और इसके बारे में क्या error बनता है, एक बर में सब रव करके आपको बताती हूँ, तो यहाँ पर इस चीज को note कर लीजेगा, इस preposition और उसके बाद में object वाली चीज को, फिर हम discuss करते हैं आपके news का concept, तो news के बारे में मैंने आपको क्या बताया, कि important noun है, औ और important क्यों है, क्योंकि जो news है, इसमें आपको S लगा दिख रहा है क्या, N-E-W-S, ठीक है, यहाँ पे news में आपको S लगा दिख रहा है, तो बच्चों कभी-कभी, बच्चे क्या करते हैं, इसको plural ले ले लेते हैं, और इसके साथ में plural वर्ब, जैसे कि अगर मैं बात करू आपके present continuous की, तो यहाँ पे R ले लेते हैं इसके साथ में, इसको plural मान के, लेकिन ध्यान रखना, news हमेशा आपका क्या होता है, singular होता है, इसके साथ singular verb, अगर present continuous की बात करूं, तो is, अगर present perfect की बात करूं, तो has, अगर present simple की बात करूं, तो does, तो आप इस चीज़ को ध्यान स आपको पता ही होगा, यह जो news word है, यह बना किससे है, देखो, news का मतलब जो चारो दिशाओं हर तरह की news को, हर तरह की खबरों को cover करे, तो n मतलब north होता है, e मतलब east होता है, w मतलब west होता है, और s मतलब south होता है, इन सारे direction को मिला के news बना है, और यह किस तरह का subject है, singular noun है, अब देखना, news, अभी अभी मैंने आपको singular noun बताया, तो देखना, verb के साथ में s लगा के रिखा है, अभी बताया, present simple में, अगर singular subject है, तो verb के साथ में s या yis लगता है, तो cost आपकी verb है, उसके साथ में s लगा दिया, क्योंकि news singular subject है, तो यहाँ पे news cost money, अब news की तो क्या ल बतायेगा, इस से विरोधातमक बात बतायेगा, while advertisements fetch money, भई news को छापने के तो खुद पैसे लगते हैं, लेकिन advertisement क्या करता है, money को fetch करता है, मतलब money को अपने पास खीच के लेके आता है, the economics of modern newspaper, जो modern newspaper की economics है, मतलब उसका जो पैसे का जोड़ तोड है, the economics of modern newspaper is such that, वो क्या है is such that it cannot run by just selling news, कि केवल जो newspaper है, वो केवल news बेचके नहीं चल सकता, it has to depend on advertisement, उसको किस पर निरबर करना पड़ता है, has to, has to बताया था, model of compulsion है, has to model है, और इसके बाद में वर्प की first form देखना बच्चों, depend आया है, और it कैसा है, its singular subject है, इसलिए has to लिया है, अगर plural होता, तो have to आ जाता, तो it has to depend on, it किस के लिए है, newspaper के लिए है, it has to depend on advertisements, उसको advertisements पे निरबर रहना पड़ता है, the economics of newspaper publishing requires both subscriber who can afford to buy newspaper, अब जो economics है newspaper का, मतलब जो पैसे का हिसाब किताब है newspaper का, वो किस पर निरबर करता है, ध्यान रखना ये question भी था, ठीक है, किस पर निरबर करता है, तो अब आपको answer मिलेगा, newspaper publishing requires, क्या जरुत पड़ती है, both subscriber, both मतलब दो लोगों की बात होगी, both subscriber की subscriber भी चाहिए, जो की afford कर सके, ठीक है, afford करना मतलब की, जो आपका कोई खर्चा उठा सके, afford कर सके to buy newspaper, newspaper खरीदने को afford कर सके, requires both subscriber who can afford by newspaper and businessman who can afford to advertise in it, और किस पर निरबर करता है, businessman जो की इसके अंदर advertisement देने को afford कर सके, क्योंकि newspaper चार्ज करता है, advertisement publish करने के लिए, तो यहाँ पर आपको समझ में आया किन किन पर निरबर कर रहा है, तो देखना एक answer मिल गया, बच्चो एक और चीज़ ध्यान रखना, यह जो both है, both के साथ हमेशा आपको end का combination मिलता है, मैंने जो पुराने set करवाए हैं, उसमें इसका error भी करवाया था, बच्चो as well as करके error दिया जाता है, error करके क्या दिया जाता है, both के साथ में as well as का use, जबकि आपको पता है, both के साथ में कभी भी as well as का use नहीं होता, तो as well as लिखके cut कर देना, both के साथ क्या लगेगा, आपका end लगेगा, तो चलिए, वापस पैसेस पे आते हैं, क्या लिखा हुआ है, the growth of the press, ज यहाँ पर missing है, ठीक है, यहाँ पर क्या चीज missing है, मैं बता देती हूँ, the growth of the newspaper depends on both, किस पर निर्भड करती है, प्रेस की जो growth है, वो आपकी subscriber बेपर निर्भड करेगी, बई subscriber जो की आपका newspaper खरीदे, और आपके जो advertisement देने वाले लोग होते हैं, उन पर भी निर्भड करती इसलिए newspaper में इन दोनों में से किसी भी मुद्दे को नकारा नहीं जा सकता, इसको neglect नहीं किया जा सकता, next देखना बच्चों क्या लिखा हुआ है, second passes शुरू हो गया है, और याद रखना, एक question क्या था, कि second passes में किस चीज की बात हो रही है, उसका main idea क्या है, तो देखते है second passes में में किस बुद्दो के बारे में चर्चा कर रहे हैं, तो coordination among the various departments, जो coordination है, मतलब आपसी सामन जस्य है, बहुत सारे departments होते हैं एक company में, तो कौन-कौन से जैसे की editorial, की editorial कौन लिखेगा, ठीक है circulation, की newspaper को कैसे कहा का circulate करना है, advertisement, उसमें advertisement कौन से देनी है, and production, और जो उसका production department है, is very essential for effective and better management, ये बहुत ही जादा जरूरी है, essential मतलब बहुत ही जादा जरूरी, very important, vital, ठीक है, vital, essential, important, indispensable, जिसके बिना काम नहीं चल सकता, is very essential for, अब क्यों जरूरी है, किसके लिए जरूरी है, for effective, बहुत जादा प्रभावी and better और अच्छे management के लिए, next क्या है, the head of various departments, जो हर department के मुख्य है, head है, must be part of the management of a newspaper, वो newspaper के management के क्या होने चाहिए, हिस्से होने चाहिए, must be रिखा है, यहाँ पे होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, they must be aware of, वो जागरूप होने चाहिए, देखना बच्चों aware आपका क्या है, adjective होता है, और अपने बाद में fix preposition off लेता है, हमेशा, they must be, be के बाद में adjective आते हैं, बताया है न, और model क्या है, must है, must के बाद में देखना, verb की first form, verb की first form के रूप में क्या ले लिया, be ले लिया, और be के बाद में adjective aware, और aware के बाद में fix preposition off, तो they must be aware of the goal, जो goal set किये हैं, जो selection रिधारित किये हैं, उनके बारे में, इन विश्य में होने वाले जो प्लान है वो बताएं है management के लिए उनको उनके बारे में क्या होना चाहिए जागरूख होना चाहिए They cannot afford, वो afford नहीं कर सकते to remain cut off from the mainstream of management कि जो head है वो afford नहीं कर सकते कि उनको management की head stream से हटा दिया जाए कट कर दिया जाए मतलब हटा दिया जाए ठीक है management function In addition और इसके साथ साथ each department, हर एक department should keep the other department manager informed of those of its activities और इसके साथ साथ जो एक department की जो head है वो दूसरी department के head को अपनी activity के बारे में जंतरत रूप से जानकारी देते रहें ऐसा बोलना चाह रहा है That will be useful और वो जानकारी देना, वो क्या रहेगा, will be useful वो हमारे लिए उपयोगी रहेगा To them, उनके लिए उपयोगी रहेगा This is a vital aspect, एक बहुत ही महत्पून मुद्दा है, aspect है of newspaper management ये newspaper management का एक ही बहुत ही महत्पून मुद्दा है तो देख लेना, पूरा जो second paragraph है, उसमें newspaper management अच्छे से कैसे हो, इसके बारे में बात की गई है तो अब हम वहाँ पे, जो option में हमें इस से मिलता जुलता कोई answer मिल जाएगा, वही मेरा answer हो जाएगा वच्छो तो हमने पूरा पैसे रीट कर लिया, सारे questions के answer आपको यहाँ पे मिल गए होंगे अब फटा पर चलते हैं आपके answer section, आपके जो question answer है उस section पर चलते हैं देखना, the growth of newspaper depends on तो किस पर निर्भर करती है, first option पढ़ते है the growth and news coverage ऐसा तो पैसेज में कहीं नहीं था, तो यह option मेरा answer नहीं होगा next देखना क्या लिखा है, large scale of subscriber, subscriber पर तो निर्भर करता है subscriber मतलब किसी आप जैसे subscribe करते हो ना, किसी channel को जाके subscribe करते हो तो subscriber मतलब newspaper को खरीदने वाले, तो उन पर तो निर्भर करता है उसके साथ advertisement देने वालों पर भी तो निर्भर कर रहा था ना, तो केवल इस पर नहीं करता तो चलो C option पढ़ते है, advertiser, बिल्कुल advertiser पर करता है, लेकिन क्या केवल advertiser पर करता है नहीं, subscriber पर भी करता है और advertiser पर भी करता है, तो ये भी C answer नहीं होगा D option पर आएए, यही मेरा answer है, क्या लिखा हुआ है, subscriber and advertiser subscriber पर भी और advertiser पर भी, तो मेरा D answer हो जाएगा तो बच्चों ये आपको question clear होगा, बहुत आसान सा question है, आपको passes भी पढ़ने में समझ में आ गया, passes भी आपका difficult नहीं था, कोई भी difficult vocab नहीं थी आपके passes में, तो passes को देखके डरना नहीं है, second देखना, the main idea of second paragraph, तो main idea क्या है, फटा-फट option पढ़ लेते हैं, a option है, the future of newspaper है, b d है, how to sell newspaper, how to sell newspaper तो नहीं है, जो option बिलकुल भी ना लगे, उनको reject करते जाओ, ठीक है, next है, effective newspaper और d है, the role of the heads of department, तो किसका जिक्र किया है इसने, कि आपके, जो heads है department के, उनका role क्या है, पूरे paragraph में वही discussion चल रहा था, बच्चों, कि क्या role है, कि वही सब को एक दूसरे के ब basically यहाँ पे अच्छा newspaper कैसे बिके, इसके बारे में बात हो रही ही थी, तो यहाँ पे देखे ना, किसके बारे में बात हो रही थी, role of the head of the departments के बारे में बात हो रही थी, d मेरा answer हो जाएगा, next देखना, तो जो word goal आया था, ठीक है, इसका meaning क्या था, तो goal मतलब क्या होता है, बच्छो, goal होता है, लक्ष है, तो इसका जो meaning है, passes में, वो क्या हो जाएगा, तो देख लेते हैं, option को, aim, aim ही answer मिल गया, मुझे aim भी तो लक्ष होता है, conclusion क्या होता है, बच्छो, निश्कर्ष होता है, और मैंने बताया था, conclusion के साथ कभी भी आप final नहीं लगाएंगे, क्य किसी भी चीज को मानलो, detail में, पढ़ने के बाद, समझने के बाद में, निश्कर्ष उस पे पहुंचते हैं, तो यहाँ पर दियान रखिएगा, superflakes expression मैं आपको करवा चुकी हूँ, आपने भी उसे detail में पढ़ा होगा, तो यहाँ पर superflakes expression, कोई भी word उससे मिलता जुलता आए ना, तो उस फूरे topic को एक बार revise कर लिया अगरो दिमाग में, next देखना, result आपको सबको पता है, next देखना, benefit, benefit क्या होता है, love, ठीक है, तो यहाँ पर यह सारे meaning note down कर लिजे, next देखिए बच्छो, fourth question क्या है मेरा, fourth question है, the word vital, यहाँ पर किस word की बात हो रही है, vital की, तो इसका meaning आप से पूचा है, option study कर लेते हैं फटा-फट से, तो option में क्या-क्या लिखा है, primary, primary होता है, मुख्य, तो यह तो answer नहीं है, important मिल गया है मुझे, महत्यपून, यही vital का meaning होता है बच्छो, तो B मेरा answer हो जाएगा, C देखते हैं, healthy आप सब समझते हैं, स्वस्थ से related ह और lively क्या होता है, lively होता है, जानदार, जानदार, या फिर बहुत ही जादा, रूची कर, रूची कर कोई चीज हो, उसको क्या कहते हैं, lively, lively life, बहुत ही अच्छी, बहुत ही रूची कर life कोई जी रहा है, तो हम बोलते हैं, he or she is living a lively life, तो यहाँ पे lively का मतलब क्या होता है, Next देखना बच्चों, fifth question की बात करते हैं, तो सबसे पहले instruction पढ़ना, क्या बोला है, fill in the blank with correct verb, हम भी यहाँ पे correct verb देखनी है, पहले sentence को पढ़िए, उसके meaning को समझेए, और फिर देखिए कि कौन सी verb यहाँ पे fit होती है, तो चलिए, पहले sentence पढ़ते हैं, क्या दिया है, Tina blank behind the sofa, Tina ने sofa के पीछे देखा, but did not find her missing shoe, लेकिन उसको अपना गुम हुआ जूता नहीं मिला, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो blank में आना चाहिए, वो आना चाहिए, बच्चों verb, मिरको कैसे पता चला verb आना चाहिए, क्योंकि एक sentence की basic requirement क्या होती है, subject plus verb, अच्छा मुझ क्या है, conjunction है, इसका मतलब क्या होता है, लेकिन, तो आपको पता है, conjunction की बात क्या आता है, sentence आता है, और conjunction से पहले, यहाँ पे यह जो दिया हुआ है, यह भी आपका क्या है, sentence है, अब sentence में subject तो आपको देखने को मिल गया, जो कि आपकी टीना है, singular subject है, लेकिन मुझे वर बत बच्चो तो behind क्या है? preposition है, preposition को P, R, E, P से लिख रही हूँ, जिसका मतलब होता है पीछे ठीक है? तो behind तो preposition है और ये the sofa ये preposition का क्या है? बच्चो object है, मैंने बताया, object पुरी grammar में, दो ही चीजों के बाद में या तो preposition के बाद में, या करने के sense में, खोजने के sense में चाहिए, तो यहाँ पे ध्यान रखे ना, खोजने के sense में, जो आपके verb आती है, बच्चो वो look आती है, और यहाँ पे correct form of verb, मतलब tense भी आपको ध्यान रखना है, अब यहाँ पे देखना आपको tense कौन सा लेना होगा यहाँ पे, यह आपका अभी इस sentence में, depend कर रहा है, कि बट के बाद में देखना बट के बाद में, कौन सा यहाँ पे tense लिया हुआ है, did plus not plus verb की first form did plus not और find verb की first form, किस tense में आता है, बच्चो, past simple में आता है तो एक होता है parallelism of sentence यह आपका एक rule होता है बच्चो, parallelism of sentence क्या कहता है, कि पूरा sentence आपका एक ही तरह के tense में चलना चाहिए, अगर past है, तो इधर भी past ही लो यह हो सकता है, कि past simple है यहाँ past continuous ले लिया, या past perfect ले लिया, लेकिन चलेगा past ही, इसको बोलते हैं parallelism of tense, तो यहाँ पे जैसे कि past simple है, यहाँ पे भी हम past लेंगे, तो यहाँ पे जैसे ही मैंने option को देखा, तो मुझे लेना है verb का second form, तो अब देखना यहाँ पे, यहाँ पे मैंने लिया है looked, तो क्या यह verb का second form है बिल्कुल है, अब आप मेंसे कुछ कहेंगी यह verb का third form भी है, तो बच्चों मैं आपको बता दूँ, कि ऐसा कोई tense नहीं है, कि direct subject के बाद में verb की third form आ जाए, verb की third form केवल और केवल, has, have, had, और be form के बाद ही आती है और यह सारी चीज़े अलग अलग है, has, have plus main verb की third form, आपका क्या है present, perfect है, head plus verb की third form, आपका past perfect है और b plus verb की third form, आपका क्या है, passive structure है, आपको मैंने बहुत बार बताया, तो ढूणने का sense है ढूणने के sense में मैंने क्या बताया आप किसको लो, look को लो अच्छा, word, क्या यहाँ पे चलने का sense है क्या, तो यह तो मेरा answer ही reject हो गया, अच्छा यहाँ पे C, देखने का sense है लेकिन C, यहाँ पे verb की first form है मुझे कौन सी form चाहिए मुझे चाहिए second form, और अभी अभी बताया second form क्यों चाहिए, तो यहाँ पे 100 होता अच्छा, मालो, 100 होता, तो बताओ क्या answer हो जाता, तब भी answer नहीं होता क्यों, क्योंकि ढूंडने का sense है और ढूंडने का sense किससे निकलता है, look से 100 से normally देखना, ठीक है जैसे कि आप movie देख रहे हो जैसे कि आप अपने friend को देख रहे हो, जैसे कि अपने book को देख रहे हो, तो normally किसी चीज़ को देखने के लिए आप क्या use करते हैं, see verb का use करते हैं लेकिन ढूंडने के लिए, यहाँ पे देखना, normal देखना नहीं है, किस चीज़ को कोई चीज़ दिखाना, जैसे कि राम showed me his new pen, ठीक है, राम ने अपना नया pen मुझे दिखाया, तो यहाँ पे देखना, किसी तीसरे ही person को कोई चीज़ दिखाना, उसके लिए क्या verb views होती है, आपकी show, लेकिन यहाँ पे दिखाने का sense है, क्या यहाँ पे ढूंडने का sense है, इसलिए answer क्या हो जाएगा, look answer हो जाएगा ढूंडना या तलाश ना लिख लेना तो फटा-फट से इन concept को no down कर लिए, next देखते हैं बच्चों, आपका जो six question है, वो क्या है, तो six question आपका error से related है, मैंने wise, आप option choose कर लो, D जो की है, no error, तो चलिए, सबसे पहले आप question को पढ़ते हैं, क्या दिया है neither of the teams, मतलब team में से कोई भी नहीं, neither of the teams, और neither हमेशा ध्यान रखना बच्चों, दो के लिए आता है, दो person, या तो दो व्यक्ति हो, persons, या फिर दो चीज हो, दो things, ठीक है, दो वस्तु हो, वस्तु हो, कोई दो वस्तु हो, या कोई समान हो, उसके लिए आप किसका use करते हैं, neither, अच्छा, अगर दो से जादा हो, तो क्या use करेंगे, तो more than two, more than more than two, ठीक है, इसके लिए आप किसका use करेंगे, बच्चो, इसके लिए none का use करेंगे, आपको बोला हो ना, बहुत सो मेंसे कुछ भी नहीं, तो आप none लगाओ, और दो मेंसे एक भी नहीं, तो आप neither लगाओ, यह error भी आता है, यह error भी पूछा जाता है, यहाँ पे देदेगा more than, more than two, more than two का कुछ भी देदेगा, जैसे five teams लिख दिया, तो five teams, यहाँ पे यह five teams दो से जादा है ना, तो neither नहीं चलेगा, फिर क्या चलेगा, आपका none चलेगा, तो यह error भी पूछा जाता है, लेकिन अभी तो ऐसा कुछ error है नहीं, यहाँ पे mention किया नहीं है, कि team एक है, दो है, चार है, दस है, तो हम यहाँ पे दो ही मानेंगे, जब कुछ mention नहीं है, और direct neither का use है, तो मतलब हम दो मानेंगे, कि दो team थी, उसमें से कोई भी नहीं, neither of the teams are sensible enough, कि कोई दोनों टीमों में से कोई भी क्या है, sensible नहीं लेते हैं, उनमें इतना sense नहीं होता कि यह सब rule regulation follow करने हैं, तो बस यहीं बोला गया है, अब यहाँ पे error क्या है, बच्चों, बहुत अच्छी error है, error है, आपके subject verb agreement की बहुत repeatedly पूछे जाने वाली error है, क्या है यहाँ पे neither के साथ बच्चों, आप कभी भी plural verb का use नहीं करेंगे, आप किसका use करेंगे, singular verb is का use करेंगे, यह बच्चों b की form है, और यहाँ पे यह जो is है, यह आपका helping verb के रूप में नहीं है, main verb के रूप में है, मुझे कैसे पता चला, अगर यह is helping verb के रूप में होता तो इसके बाद में main verb यंजी होता, लेकिन यहाँ पे देखना sensible use किया है, यह आपका क्या है, adjective है, adjective है तो यहाँ पे b form के बाद में adjective आते हैं, मैंने आपको बता रखा है पहले ही, तो यहाँ पे देखना, आपने या क्या चीज़े समझी, कि नीदर के साथ कभी भी आप plural का use नहीं करेंगे, singular verb का use करेंगे तो आर नहीं चलेगा, इच चलेगा और यह is, यहाँ पे main verb पे helping verb नहीं है, present simple tense का use हुआ है, यहाँ पे, एक और चीज़ समझे बच्चे क्या करते हैं, इस teams को देखते हैं, इस teams को देखते हैं, यह singular है कि plural है यह plural को देखके, आप क्या लगा देते हैं यहाँ पे R लगा देते हैं, यह पढ़ने में क्योंकि हमें पता exam time में थोड़ा pressure भी होता है, तो fast से हम read कर रहे होते हैं, और हम यहाँ पे teams को देखके इस R को सही माल लेते हैं, बट बच्चो मुझे एक चीज़ बताओ, कि जो आपका sentence होता है, उसमें जो verb लगती है वो subject के according लगती है, कि object के according लगती है, तो ध्यान लखना verb हमेशा आपके subject के according, तो यहाँ पे subject कौन है, neither है कि teams है, तो बच्चो subject आपका क्या है, subject आपका neither है, तो अब question आया, कि subject neither है तो teams क्या है, तो teams बच्चो object है, इसको object मैंने क्यों बोला, क्योंकि यह preposition of के बाद आया है, और बहुत बार बता दिया, कि preposition के बाद आपका क्या आता है object आता ही आता है उसको आप इसकित नहीं कर सकते तो teams तो object है अब ये चाहे object singular हो plural हमें कुछ लेना देना नहीं है हमें subject से लेना देना है और neither मतलब दोनों में से कोई भी नहीं तो कोई भी नहीं मतलब आपका singular की बात हो रही है तो यहाँ पर is आपने ले लिया, यह आपको चीज़े समझ में आई होंगे यहाँ पर, अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर देखेगा, यहाँ पर since we were children, कि जैसे कि क्योंकि हम बच्चे थे, तो यहाँ पर since का मतलब क्या है, since बच्चों कंजंग्शन है, अच्छा आपने ए क्या यह वही since or foreign नहीं, वहाँ पर वो क्या होते हैं, preposition होते हैं, यहाँ पर since conjunction है, तो यहाँ पर इसका part of speech अलग है, तो इसका meaning भी अलग है, conjunction और इसका मतलब है because, क्योंकि, अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखना, मैंने parallelism of tense अभी अभी बताया है, देखो पहले मैंने किसका यूज करो, past tense का यूज करो, तो यहाँ पर past tense का यूज करो, तो option आता है कि चलो, was लें की वर लें, अब यहाँ पर तो मैंने आपको clearly बता दिया कि नीदर के साथ में singular आपका वर्ब तो आप क्या लेंगे, was लेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर इस की जगा है was कर ले लेना, क्यों नहीं लेना, क्योंकि object है, preposition का, उसके बाद में मैंने parallelism की बाद बताई, बी की बाद में adjective का बताया, यहाँ पर helping verb नहीं है, main verb है, यह चीज़ बताई, तो बच्चों जैसे neither आता है, वैसे और भी तो combination है, जो अपने बाद में क्या लेते हैं, singular verb ही लेते हैं तो उन सारे combination को एक बार आप लेख लेजिए, तो वो combination कौन कौन से हैं, एक तो आपका neither of the, ठीक है, इसके बाद में आपका क्या, plural noun, plural noun ही चलेगा, ठीक है, अगर वो countable है तो, बच्चों वैसे तो मुझे बोलने की जरत नहीं पड़ते, क्योंकि uncountable तो हमेशा ही singular होते है plural noun मतलब countable ही होगा, और हमेशा plural चलेगा, ये भी error दिया जाता है, कि off के बाद में, off के बाद में, यहाँ पे singular noun करके देगा, बच्चों जब हमें बहुत सारों में से एक चीज़ को छाटना होता है, तो बहुत सारा दिखाना भी तो पड़ेगा, तो neither of the boys, तो दो boys में से क पड़ेगा, कि ये plural में है, कि बहुत दो हैं, तो plural है, इसलिए यहाँ पे हमेशा plural noun चलता है, यहाँ पे error बनेगा, singular noun बनाके error दिया जाता है, इस चीज़ को लिख ले ना, कि singular noun करके error दिया जाता है, यहाँ पे, चलो, ऐसे और कौन-कौन से combination हम उसमें बात कर रहे थे, त either of the, or any of the, or one of the, ये of the structure हैं आपके, इनके बाद में अगर countable noun है, तो plural form में, तो सम में plural noun लिख रही हूँ, pl मतलब plural, n मतलब noun, और इसके बाद में verb कैसी चलेगी, बच्चो, singular verb का use कीजिएगा, क्यों करना है, समझाया मैंने, neither, none, either, anyone, ये सब क्या है, singular pronoun है, आपके इनके बाद में हमेशा singular verb, तो इसको फटा-फट से note down कर लेजे, next देखिए बच्चो, next जो आपका question है, 7th की बात करते हैं, इसको रब करने जा रहे हूँ, तो 7th क्या है, the first inning of the match, मैस्ट की जो first inning थी, was very sensational, बहुत जादा sensational थी, तो बच्चो, यहाँ पे sensation मतलब रोमांचिक से, पता नहीं चलेगा, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, तो यहाँ पे आपकी noun की error है, और noun की error क्या है, error है आपकी inning में, तो बच्चो, जो पारी बोलत क्या बोला जाता है, innings बोला जाता है, अब आपको होगे, मैं पहली पारी की बात करें, और S लगा रहे हो, तो बच्चो, वो noun ध्यान करो, जो आपके singular और plural दोनों में, एक जैसे चलते हैं, innings भी उसी में से है, चाहे तो पहली बोलना हो, चाहे दूसरी बोलना हो, चाहे as it is, मतलब इसी तरह इसकी form चलती है, ध्यान रखना, और verb ये S देखके, आप plural verb मत लेना, innings में हमेशा singular verb ही आएगा, तो the first inning, यहाँ पे S लगेगा, innings होगा, और was यहाँ पे बिलकुल सही है, तो I hope आपको ये error समझ में आया होगा, तो no down कर लेजे, next error देखते हैं, बच should respect, किसी को, one को मतलब कि हर किसी को respect करना चाहिए, the religions of others, दूसरों के धर्म का क्या करना चाहिए, आदर करना चाहिए, as much as his own, जितना की वो खुद के धर्म का आदर करता है, उतना ही, एक किसी व्यक्ति को दूसरे के धर्म का भी आदर करना चाहिए, ये बोली है बात, तो ब ये आपका क्या होता है, ये आपका pronoun है, बच्चो, one pronoun होता है, इसका plural form, plural form क्या चलता है, once चलता है, और इस one का possessive form लेना हो ना, कभी भी possessive form, तो आप क्या लेते हैं, one apostrophe as, इसको भी once बोलते हैं, तो यहाँ पे should क्या है, moral obligation है, बच्चो, model है, कभी भी कोई moral obligation हो, आपका करना चाहिए तो should चाहिए के sense में use करते हैं और model की बाद में verb की first form बहुत बार मैंने आपको बताया है और respect, respect किसको भई? ठीक है तो the religion, respect what? किसकी respect करनी चाहिए तो धर्म की the religion और किसका धर्म? तो of preposition और ये preposition का object क्या? others ये object और object के रूपे others क्या है? pronoun है ठीक है? अब as much as degree है आपका कि उतना जितना की किसका? खुद के धर्म का तो बच्छो अगर यहाँ पे once subject है ना और possession दिखाना हो कि जितना वो खुद के धर्म का करता है तो his own नहीं चलेगा क्या चलेगा? once चलेगा इस चीज़ को ध्यान रखना as much as once अब once का मतलब क्या हो जाएगा? खुद का religion, खुद का धर्म तो one यहाँ पे subject है इसलिए his own नहीं चलेगा यहाँ पे कोई राम, शाम, मोमहन ऐसा कुछ होता तो his own बिल्कुल सही हो जाता यहाँ पे once क्यों लिया? क्योंकि one subject है, इसका possessive case लेना है, तो one apostrophe as low up, ठीक है? इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना, तो यहाँ पे आपकी किस part मेर है बच्चों? C part मेर है, चलिए, next error की बात करते हैं, क्या है? That was the most unique opportunity he got in his life, वो सबसे unique opportunity थी, अफसर था, जो उसको अपनी जिन्दगी में मिला, जो उसको उसकी जिन्दगी में मिला, तो यहाँ पे देखना बच्चों किस part मेर है? B part मेर है, किस की error है? Adjective की error है, और क्या error है? तो बच्चों कुछ ऐसे adjective होते हैं, यह unique क्या है? कैसे पहचाना, बोल के देखो, तुम good हो, तुम bad हो, तुम unique हो, तो good, bad adjective है, उससे match कर रहा है, इसलिए unique क्या है? Adjective है, तो adjective से पहले, आप कभी भी unique जो word है, unique जो adjective है, उससे पहले, बच्चों कभी भी, ना तो most लगेगा, और ना ही more लगेगा, मतलब unique ऐसा adjective है, जिसका ना तो आपका superlative बनता है, आपको पता है ना, most लगाके superlative बनता है, और ना ही इसका क्या बनता है, comparative बनता है, आपको पता है, more लगाके comparative बनता है, तो ना most लगाओ, ना more लगाओ, तो यहाँ पे ये most हटाओ, तो क्या वोलेगे, that was the unique opportunity he got in his life, most नहीं लगेगा, तो बच प्यूलिप तो जिनका ना आपका कम्परतिफ बनता ना सुपरलेटिव बनता यह अपने आप में है सुपर्लेटिव्प युणीख मतलब सबसे अलग, सबसे अनोखा, यह अपने आप में ही सुपरलेटिव इस पे मोर्स नहीं लगाना और derived आप में superlative है तो इसका superlative का comparative कभी बनता है क्या तो यहाँ पे जब already superlative है तो more नहीं लगाना उसका comparative नहीं बन सकता I hope यह concept समझ में आया होगा तो इस तरह कि other adjective जिन से पहले more और most नहीं लगता इनको no doubt कर लिजिए आपके exam में बहुत बार inspection बन जाता है बच्चो तो आपके board पे यहाँ पे मैंने एक list दी है तो यह वो adjective है जिन से पहले आपका more और most नहीं लगता तो बच्चो लिख लिया होगा आपने कुछ और words है उनको भी देखिए यह भी सारे words है जो आपको आपके exam में देखने को मिल सकते हैं इनसे पहले more या most लगाके आपका error दिया जाता है तो I hope सबने इस सारे words लिख लिए होगे चलिए अपने paper पे वापिस चलते हैं तो ninth question हो गया next देखना next आपका tenth question है तो आपका पहले instruction पढ़ो क्या है choose the correctly spelled word यहाँ पे सही spelling किसका है वो word choose करना है और word है mischievous तो बच्चो देखते हैं ए जो आपका option है क्या दिया हुआ है M-I-S-C-H-I-E-V-O-U-S तो बच्चो यही आपका क्या है correct spelling है तो यहाँ पे बच्चो कोई भी बड़ी spelling आपको मिला करें न उसको हमेशा breakdown करके याद करने की कोशिश किया करो जैसे miss याद कर लिया, chief याद कर लिया और V-O-U-S याद कर लिया और एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ मैंने हमेशा बुला है यह I और E का जो order है यह एकसर पूछा जाता है आपके exam में इस पर question बनता है तो मैंने बताया था कि just just कोई word चल रहा है उसमें आपको C मिल गया और उसके बाद में आपको पता करना है कि I E होगा या आपका E I होगा तो मैंने आपको यह पहले भी बताया है तो बता देजिए 1 और 2 जो लिखा है उसमें से कौन सा सही है तो बच्चो कौन सा सही है यहाँ पर second सही है यहाँ पर मैंने आपको बताया था C हो तो आप E I लीना और याद करने का एक तरीका भी बताया था मैंने बताया था alphabets के number होते है न तो C third number पे आता है E fifth number पे आता है I nine number पे आता है तो देखना increasing order of the number इस पे उसको याद कर लेना आप कभी भी C I E नहीं होता except few exceptions और exceptions तो हम याद करने बैठेंगे नहीं main main जुरूल है 90% केस में आपका लग जाता है तो यहाँ पे आपका सही spelling क्या होगा है mischievous अब देखना C के बाद में H आ गया C के बाद में क्या है H alphabet है direct C नहीं है इसलिए यहाँ पे जो order है वो क्या है I पहले है और E बाद में है अगर यह H नहीं होता केबल C होता तो order क्या हो जाता E I हो जाता लेकिन अगर C direct नहीं है तो आपका order क्या रहेगा I पहले और E बाद में यह एक याद करने का method मैंने आपको बताया और बाकी इस तरह की spelling को आप break करके याद किया करो और यह mischievous बहुत बार पूछा गया है आपके exam में बड़े-बड़े spelling पूछे जाते रहे हैं तो यहाँ पे mischievous का meaning भी देख लेते हैं तो mischievous किसी person के लिए यूज होता है मतलब क्या है adjective है तुम good हो तुम bad हो तुम mischievous हो और यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है नटखट या शरारती यह इसका मतलब होता है तो बच्चो बाकी सारे spelling आपके यहाँ पे क्या है correct यहाँ पे सारे spelling क्या है misspelled है कि वहला आपका e option सही है तो I hope यहाँ पे जो 1 से लेके 10 questions हमने discuss किये हैं और इनके साथ जो-जो concept मैंने आपको बताए हैं वो सारे आपको इन details समझ में आ गए होंगे आपनी अपनी notebook में उनको अच्छे से note कर लिया होगा बच्चो एक्जाम तक इनको revise करते रहे न आपको बहुत सारे questions इन concept पे से मिल जाएंगे क्योंकि केवल हम question नहीं कर रहे question से related जो भी आपका English में concept है उसको details study कर रहे हैं तो I hope ये session आपके लिए helpful रहा होगा मिलते हैं next session में इसके part B के साथ में जो की होगा आपका 11 से 20th question का So until the next class, take care, study heart, जैहन